प्रेंड वेल्कम बेक टूसेंटी रोए चनल मैं हूं आपका दोसेंटीरोए तो आज मैं फिर से बहुत अमेजिंग वीडियो लेके आए हूं जैसे कि आपने मेरे इस वीडियो के थामेल में पढ़ ही लिया होगा आज मैं आप लोगो सिक्स्टी के करीब आई लेंसे परवा सकते हैं यह सकी मालत है कि आप nov photo जो लेते हैं वैढ़न के अंदर या तो नौर्मली जो और टेम वेस्ट नहीं करते हैं चलते हैं सीधा अपने वीडियो की तरफ वीडियो चालू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ और किसी को किसी भी टाइप के सॉफ्रेर बाई करने है जो स्क्रीन में आपको इस वक्त नमबर दिखाए दे रहे हैं यह मेरा व लोग तो मेरे वीडियो देख लेते हैं लेकिन जिन्होंने सिफ स्क्राइब किया हुआ है उन तक मेरे वीडियो नहीं पहुछ बाती है तो प्लीज एक बार मेरे चैनल पर फिर से विजिट करें और आप चेक करें कि अगर आपने स्स्क्राइब के साथ में बैल आइकन जो वो दबाया कि नहीं दबाया अगर नहीं दबाया तो प्लीस आप उसको दबा लें अगर दबा दिया है तो बिल्कुल ओके है और जो मैं चैनल पर नए आए है प्लीस चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जो दबाए मैं आने वाल टेम पर आपको दिखाऊंगा इसी वी लेख सकते हैं माल लेते कि जो आप वीडियो इस वक्त देख रहे हो वह यहीं वाली वीडियो है ठीक है मैं आपको एक्जेक्टली नहीं पता सकता क्योंकि यह वीडियो में बना रहा हूँ तो मेरे यूट्यूब दबाने यूजर करके बैल आइकन दबा ले और जो मेरे पुराने यूजर जिनों ने subscribe किया हुआ है तो यहां पर चेक कर लें कि बैल आइकन दबाया अगर नहीं दबाया तो प्लीस क्लिक कर के ओल पे क्लिक कर दें ठीक है तो जैसी हम लोग चलते हैं डाउनलोड की तरफ तो यहां पर आपको दिखेगा मेरा शोशल मीडिया का सारा लिंक ठीक है यहां पर लिखा भी विजट करके आप देख सकते हैं कि वेबसाइट कैसी है और यहां पर दूसरा चैनल का लिंक है अगर आप ने डा llev और यहां पर आपको लगता है कि मेरे वीडियो बहुत अच्छे बयाए गर इंश और आ रहा है अर्चिव नोट फाउंड या तो डैमेज का तो यहां से आप विन्दार को डाउनलोड कर लेंगे ठीक है तो मैं डाउनलोड अभी अपना यहां पर है माल लेते कि जो मैं आपको इस वीडियो के दे रहा हूं वह आपको लिंक यहां पर दिखाए देगा ऐसा ही इसको दबा देंगे तो इससे होगा यह जैसे मैं आप पोस्ट करूँगा कोई भी पोस्ट अपने वेबसाइट पर तो आपके पास नोटिफिक्शन आ जाएगा तो माल लेते कि जो अभी हम लोग वीडियो बना रहे है वो यही वारा वीडियो है ठीक है तो यहां पर आप तो एक बाद आप नई वेबसाइट पर यह गूगल की वेबसाइट आपको यहां पर डाउलोड बटन तबा के डाउलोड करने बहुत ही सिंपल कर दिया मैं एक तरीका अब जरूर इसका करते हैं चलते हैं आपने वीडियो की तरह है तो जहां पर देख सकते हैं कि मैं एक की फाइल रखे हुए जब आपके पास भी यही विंडार की फाइल आएगी तो मैं आपको बता दो चाहता हूं कि यह विंडार की फाइल सिर्फ 10 MB की है डाउलोड करना बहुत ही इजी है आप डाउलोड करके आप इसको यूज कर सकते हैं जब आपके वाली फाइल आजाएग आपके पास भी ऐसे फोल्डर आजाएगा ठीक है तो यहां पर इस फोल्डर के अंदर जाके मैं आपको एक बार मेटरिल चेक कर आएगा तो कि मैटरिल है कैसा यहां पर आप देख सकते हैं यह इसको कैसे यूज करना है वैसे बहुत सारी लोग को और पता है लेकिन मैं फि 2020 तक सारे वर्जन आप यूज कर सकते हैं बहुत ही है तो मैंने यहां पर अल्रेडी फोटोशॉप CS6 को ओपन करके रखा हुआ है यहां पर मैं आपको काम करके दिखाऊंगा तो यह मैंने फोटोशॉप ओपन कर लिया है अपनी फॉटो ओपन करता हूं जिसके अंदर जो ग्लो होता है वो शो करेगा जो लाइटिंग होती वो शो करेगा अगर आप माल लेते हैं कि पूरी सर से लेकर पैड़ तक की फोटो और फोटो बहुत चोटे साइज किये तब आखों का क्या कलर है वो पता ही नहीं चलता है ठीक है तो आप खुदी समझधार है सब सब्सक्राइब ह clipping लेंगे तो यहां सब्सक्राइब को यहां से एक ब्राउण वाला देख लिते हैं इसको might कर लिया है और एड्रैक करके मैं लेकर जारो हो फोटोशोप के उपर और फाइल के ओपर मैं यहां पर छोड़ देता हूं यहां पर इतना बड़ा आगया आप आप देख सकते हैं मैं जूम करना पड़ेगा तो यहां पर अभी हम लोग शिफ्ट दबाके इसको छोटा कर लेंगे पहले तो यहां पर छोटा कर लिया और जित दिखाए दे रही है उसी के उपर आपको यह लगाना है यह मैंने इतना लगाया सबसे पहले तो आप ने जो अपनी फाइल डाली है इसके उपर आप उस फाइल की ऑपसीटी थोड़ी से डाउन कर लें जिससे कि आपको उसकी आई बोल का साइस पता चल जाएगा यहां तक एक तरफ से यहां से सेट किया और एक तरफ से यहां से जो है यहां को इतना आपने कर लिया उसके बाद यहां से आपने इतना इसको फिला दिया यह हो गया है थोड़ा सा इसको हमनों ड्रैक कर लेते हैं और उपर की तरफ कर लेते हैं यह मैंने इसको यहां तक कर दिया और सिट्वेशन में आपको क्या करना है अपने जो कटर होता है अपना जो लासर टूल वगारा होता है तो यहां से पॉलिफॉनिक को सेलेट कर लेंगे अपना यह एरिया आपको सेलेट कर लेना है तो ध्यान से भी को सेलेट करना है आपको इसमें फैदर नहीं लेना है ठीक है य इसके बाद आप यहां से अपना ऑपसिटी ओपन कर लेंगे फिर से यह मैं डाल दिया अब इसको कर देंगे डिलीट अपने कीबोर से डिलीट तो डिलीट अभी मेरा यहां पर नहीं हो रहा है क्योंकि मेरी चुछ लेयर है यह स्मार्ट अबजेक्ट में तो पहले मुझे अब मुझे क्या करना है अब अगर मैं इसको छोटा करूं तो आप देखें कि बहुत ज्यादा हाइलेट दिख रहा है अगर आपको इतना ही पसंद है इतना अच्छा लग रहा है तो इतना रखें अधर्वाइस आप इसमें एक चीज और कर सकते हैं आप वापिस से आप अ अब क्या करेंगे उसकी और पिचर के ऊपर थोड़ा सा आपको पैच चलाना पड़ेगा यानि की स्टैंप वगरा या तो फिर जैसे भी आप मिटाते हैं कलर वगर वह चीज़ करनी पड़ेगी आपको तो मैं यहां से पैच टूल को स्लेट कर रहा हूं इस वाइट वाले क कर दो आपको अगर आपको बहतने करनी है तो आप डाउन कर सकते हैं कितना आपको रखना है वैसे पूरा फूल रखेंगे तो डैफिनेट्ली वह और नहीं लगेगा थोड़ा सा ऊंपर शुटी डाउन ही रखें आप इतना आपने कर दिया तो यह आपके आखि होगी है लेकिए जा रहा हूं ठीक है यहां पर मैं लेकिए गया और आपको क्या करना है अब उपर से तो पड़ा हुआ था यहां पर दीख सकते हैं थोड़ा सा यह मेरा ऊपर की तरफ जा रहा है तो मैं अपना इसको layer को off कर लेता हूं या opposite down करके अपना यहां से मैं select कर लेता हूं फिर से अपना area यह मैं select कर लिया आपकी बार मेरी जो यह layer है smart object नहीं है क्योंकि यहां पर आप देख सकते हैं smart object मैंने पहले हटा जिती वापस मैं इस layer को open किया और यहां से मैं delete दबा देता हूं यहां पहले फैदर लेते हैं एक का यह का फैदर अल्री है ही मैं enter किया और delete दबा दिया यह मैं delete हो गया यह मेरा set भी हो गया लेकिन पहले मुझे अब उस वाई layer का check करना पड़ेगा कि कितना मिने opacity घटाया था तो same to same मुझे opacity उसकी घटानी पड़ेगी ठीक है तो मैं इस लेयर पर रैट क्लिक करके select किया यहां पर मैं देखने हो तो 87 मैंने किया था तो इस लेयर पर आपके 87 मैं सोग कर देता हूं यह मेरे 87 कर दिया तो यह मेरे दोनों की दोनों सेट हुई है तो मैं आप इसको छोटा कर लेता हूं तो आप छोटा कर लेता आप यहां पर देख सकते हैं कि आभी हम लोग की photo बिल्कुल नैच्रल लग रहे हैं अगर यहां पर आपको color change करना हो आखों का माले देख कर दिया तो अपनी उसी लेर पर सेलेट करके रखेंगे यह तो आप दोनों लेर को मर्ज करतो सेट करने के बाद रहे हो गया मैं दिसेबल करके आपको दिखाता है इने वल किया तो जो भी हम लोग लगा लगा थी वह आ गयी है color set करने के लिए आप color black color में आया है यह वाला अच्छा लग रहा है और बहुत बढ़िया लग रहा है आप देख सकते हैं यह मैंने color इसका set कर दिया ठीक है अब यह बिल्कुल बढ़िया हो गया है सही हो गया आप इसको यूज करें मैंने आपको बता दिया कि कैसे यूज करना है गाइस अगर आ आने वाले वीडियो की नोटिफिक्शन भी आपको मिलेगी और जो मेरे चैनल पर नाया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भोले और बैल आइकन जोड़े दबाये आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन एडिव मेरा से चैनल का लिंक भी मिलेगा टो प्लीज उस चैनल पर विजट करें वहां पर वीडियो देखें अब बहुत बड़ीया वीडियो हैं वहां से आपने हिसाब से डाउनलोड करें जुक्त आपको चाहिए उस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन चैनल करने वाला हूं फोटो शोप से रिलेटिर से लेटेड पेज मेकर वगारा या तो फिर ग्राफिक डिजाइनिंग से लेटेड या तो फिर वीडियो मिक्सिंग से लेटेड बहुत साय सॉफ्टेर की मैं महाँ पर क्लासिज चालू करने वाला हूं जैसकि नॉर्मल या प्रफेशनल तरी की से जैसे आप जाते हैं बाहर स लिची सीख सकेंगे तो गईस आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीस लैक जरू करें शेर जरू करें और कमेंट जरू करें मैं मिलता आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पर I hope you guys enjoyed the video. If you really did, do not forget to like, comment, share and of course subscribe to my channel. Thank you so much guys for watching. Love you guys!